तो हेलो गाइज केसे हैं आप लोग आई होप आप अच्छे होंगे मेरी अच्छी हूँ तो आज हम बनाएंगे फ्लावर पोर्ट तो बने रहे हमारी इस वीडियो में और देखते रहे पूरी वीडियो तो इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक पेपर को लेंगे और इसको इधर से फोल्ड करेंगे दीरे-धीरे और यह आसानी से हो जाएगा इसको दीरे-धीरे इस ते ही फोल्ड करेंगे बारीकी से और आपको इसे भी कलर का पेपर ले सकते हैं अमने या पर ग्रे कलर करिया है एन यह हमारी इस्टिक बन जाती है इसे फोल्ड करते करते हैं तो इसे ही काफी सारे इस्टिक हम बना लेंगे ये बन गई हमारी दूसरी स्टिक इसको गुलू से चिपका देते हैं, ऐसे, तो ये हमारी स्टिक प्रो पर बन चुकी है, और इसको हमने गुलू से चिपका दिया है, ये हो गई हमारी पाइनरी, हमने ऐसी ही पाँच स्टिक बना ली है, आप कितनी भी बना सकते हैं, ये बन गई हमारी स्टिक, और आगे चलते हैं, अब हम बनाएंगे फ्लावर, तो फ्लावर को बनाने के लिए हमें इस तरह की शेप बनानी है, सरकल, फिर इसको इसे फोल्ड करेंगे, एंड इदार से भी फोल्ड करेंगे, ये हो गया हमारा फोल्ड, एंड इसको शीजर से कट करेंगे, बारीगी से, कट करेंगे इसको पूरा, ये देखें, इस परकार हम इसको शीजर से कट करेंगे, ये हमने कट कर लिया, अब इसको फ्लावर शेप देने के लिए इस तरह की पत्ती बनाएंगे, थोड़ा थोड़ा कट करेंगे, बीच में से, तो ये हमारे पूरी कट चुकी है, करेंगे, ये अजए दिए, अजए दिए, इसको च्छा बनाने के लिए एसे सीजर से कट करना है, देखे रहेंगे, जिसे की फ्लावर की लिए अच्छी होगी, ये देखें, हमारा फ्लावर अभी ऐसा दिख रहा है, अभी इसको यहां से कट करेंगे, इसको फोर्ड करेंगे, एंड फ्लावर की से देगे इसको, एंड फिल पैंसिल से हमको एसे करना है, जिसे की लिव्ज है जो अच्छी से पाए इनकी, वाओ, ये बहुत अच्छा फ्लावर बन चुका है, फिसको ब्लू से चिपका देंगे, जिसे की खूलना सकते, एंड फ्लावर में भी आपको इसा भी कलर ले सकते हैं, यहां हमने यलो लियाए, एंड ये देखें हमारा फ्लावर कितना अच्छा लग रहा है, एंड इसमें इसकेश से एसे करेंगे, जिसे की हमारा फ्लावर और भी सुन्दर दिखेगा, इसको इस पर कर लेंगे, कोई सा भी स्केश आप यूज़ कर सकते हैं, हमने रैड किया है, यह हो गया हमारा फ्लावर, एंड इसमें हमने बीच में एक स्टोन लगाया है, जो कि आप देख सकते हैं, हमारे सारे फ्लावर कंप्लीट हो चुके ही बनकर, यह देगा, हमने सभी में डिफेंट कलर जो है अंदर की साइड के हैं, आप भी ऐसे ही कर सकते हैं, इसको गुलू से चिपकाएंगे, अबचा इस्टिक पर जो हमने इस्टिक बनाए थी, उन पर चिपकाएंगे, यह देगे गुलू से, जो की हमारा फ्लावर है वो चिपक चुका है गुलू से, इस्टिक पर, यह देगे, एंड जो और दूसरा फ्लावर है उसको भी ऐसे चिपकाएंगे, पहले बारे फ्लावर से थोड़ी दूरी रखेंगे, एंड इसको चिपकाएंगे, यह हमारा दूसरा भी चिपक चुका है, एंड फिर तीसरा, आप देख लेना कि हमारा फ्लावर अच्छे से चिपक चुका है या नहीं, आप कोई भी आकार की पत्ती का डिजाइन है जो बना सकते हैं, हम यह पर यह सिंपल सा डिजाइन था जो वो दिया है पत्ती को, और इसको भी ब्लू से चिपका देंगे यह देगे चिपक चुक यह हमारी लेज, एंड हमारी श्टिक को चैसी दिखी यह हमारी फाइनल हो चुकी है, एंड आप कितने भी पत्ती लगा सकते हैं, यहाँ पर हमने एक ओर लगाई है, जो कि यह जंग है थी जो खाली दिख रही थी इसलिए हमने एक ओर पत्ती लगा दे हैं, जिससे की अब जाच्छी लग रही है, एंड हमने वे जो हमारी फाइब इस्टिक्स थी उन सभी पर फ्लावर्स लगा दे हैं, तो हमारी कुछ ऐसा दिख रहा है, फाइनल लुक इस थीर, तो आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, थैंक्यू, कर दो झाल कर दो कर दो